हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोगों का मेरे YouTube channel Pandey ji india wale में। दोस्तों, अभी अभी जस्ट खबर आई है, भारत सरकार ने अभी नोटिफिकेशन जारी किया है कि उन लोगों ने UPS को एक्सेप्ट कर लिया है। UPS मतलब unified pension scheme. Unified pension scheme पुराने पेंशन स्कीम के जैसा तो नहीं है, लेकिन कुछ कुछ उसके जैसा ही है। पुराने पेंशन स्कीम की इतनी मांग बढ़ गई थी, हर एक चुनाव में उसका यूज जो विपक्षी पार्टी थी या जो सत्ताधारी पार्टी थी वो वोट लेने के लिए करती थी। इन सबों के देखते हुए या फिर आप जो भारत सरकार के जो 23 लाख कर्मचारी जो सरकार के कर्मचारी हैं, इन सबों को मांग को देखते हुए, कर्मचारियों को हितों को ध्यान में रखते हुए भारत सरकार ने जस्ट अभी एक नोटिफिकेशन जारी किया है कि उन लोगों ने UPS को एक्सेप्ट कर लिया है। UPS में बहुत सारे फायदे मिलेंगे। UPS और NPS दोनों में से चुनने का कर्मचारी को एक ऑप्शन रहेगा, वो चाहे तो NPS चुन सकता है, नेशनल पेंशन स्कीम, या फिर UPS unified pension scheme. Friends, UPS में क्या है कि अगर आप 10 साल ही नौकरी कर रहे हैं तो 10 साल के बाद अगर आप छोड़ रहे हैं तो आपको दस हजार रुपया मंथली PENSION मिलेगा, पहला ऑप्शन। दूसरा ऑप्शन में है आपको कि अगर आप 25 ईयर सर्विस कर लिए हैं तो आपको लास्ट 12 मंथ का जो आपका बेसिक सैलरी है उसका 50% रिटायरमेंट के बाद आपको PENSION मिलेगा। उसके इसके अलावा अगर मान लीजिए कि उसके बाद जो पेंशनर है उसकी डेथ हो जा रही है तो उसका जो फैमिली है, उसकी वाइफ है या जो उसके नॉमिनी है, उनके परिवार वाले को मौत के वक्त जो पेंशनर को PENSION मिल रही थी तो उसका 60% उसको अगर 60% उसका कमीशन मिलेगा। मतलब कि अगर उसको 1 लाख रुपया PENSION मिल रही थी तो उसके वाइफ को साठ हजार रुपया पर मंथ PENSION मिलेगा। और 10 साल मिनिमम अगर उन्होंने सर्विस पूरा कर लिया है तो दस हजार रुपया कमीशन, दस हजार रुपया PENSION उनको मिलेगा। इससे सरकार ने जो भी अपने सरकारी कर्मचारी है, कर्मचारी है उनको आर्थिक सुरक्षा और परिवार की जो सुरक्षा है उसको हितों में ध्यान में रखते हुए उन लोगों ने ये मांग को मानी है। NPS और UPS दोनों में से कोई एक ही ऑप्शन आप ले सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये जस्ट अभी खबर आया हुआ है, इस खबर पे बने रहिए क्योंकि इससे बहुत सारे सरकारी कर्मचारी को फायदा होने वाला है, जो लगेंगे नौकरी में उनको भी फायदा होने वाला है। वैसे भी ये नोटिफिकेशन 1 अप्रैल 2025 से चालू होने वाला है। तब तक के लिए और आ, जो इसमें जो अपडेट आते रहेंगे मैं आपको अपडेट देते रहूंगा। तब तक प्लीज मेरा चैनल सब्सक्राइब करके रखिए, pandey ji india wale। Thank you friends, thank you.